अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Urdu Model Paper Solution के इस नए और धमाकेदार वीडियो में। जैसा कि आप लोगों का बहुत दिनों से बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहा था कि Urdu Model Paper का सॉल्यूशन करा दीजिए, तो जी बिल्कुल आप लोगों का इंतज़ार ख़त्म होता है और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों का उर्दू ऑब्जेक्टिव मॉडल पेपर का जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसका सॉल्यूशन कराऊंगी। ठीक है, वीडियो आने में थोड़ी लेट हो गई, आप लोगों के कमेंट के हिसाब से टाइम पर वीडियो नहीं अपलोड हो पाया, थोड़ी लेट हो गई क्योंकि आप लोगों को डायलॉग सुने ना आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है कि मेरी एंट्री भले ही लेट होती है लेकिन सबसे ग्रेट होती है। इन द सेम वे मेरी वीडियो यूट्यूब पर भले ही थोड़ी देर में अपलोड होती है लेकिन उसका कंटेंट सबसे ग्रेट होती है। तो चलिए ध्यान से देखिएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को मैं करा रही हूँ, सब्जेक्टिव को नहीं करा रही हूँ क्योंकि सब्जेक्टिव मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, पूरा चैप्टर बुक ही कंप्लीट करा चुकी हूँ और उसका क्वेश्चन आंसर चैप्टर वाइज करवा ही रही हूँ। ठीक है, तो मेन और इम्पोर्टेंट है ऑब्जेक्टिव। ठीक है, तो चलिए ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। चलिए हाँ, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब आप लोग जाएंगे ना सेंटर पर एग्जाम देने के लिए तो वहाँ पर भी बिल्कुल इसी तरीके से क्वेश्चन पेपर आप लोगों को मिलेगा। मतलब फर्स्ट पेज इसी तरह आप लोगों को दिखाई देगा। देख रहे हैं यहाँ पर लंबा चौड़ा हिदायत दिया गया है, ये हिदायत आप लोगों को उस क्वेश्चन पेपर में भी देखने को मिलेगा। इसमें यही दिया रहता है कि आप लोगों का जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो ओ एम आर सीट में भरना है। उम्मीदवार जो है यानी कि जो एग्जाम देने के लिए आए हैं वो अपने लफ्ज़ों में जहाँ तक हो सके अपने लफ्ज़ों में, अपने ज़ुबान में, अपनी भाषा में सवाल का जवाब दें। ठीक है, बाएँ तरफ जो आप लोगों का क्वेश्चन लिखा रहेगा उसके बाएँ तरफ उसका मार्क्स भी दिया रहेगा कि ये जो क्वेश्चन है इतने मार्क्स का है। ठीक है, यहाँ पर ये इतना लंबा चौड़ा हिदायत दी गई है कि सवाल पढ़ने के लिए यहाँ पर पंद्रह मिनट भी आप लोगों को दिया जाएगा। जब आप लोग जाएंगे ना सेंटर पर एग्जाम देने के लिए तो वहाँ पर भी आप लोग को सवाल पढ़ने के लिए यानी कि क्वेश्चन को पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा दिया जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर एक और चीज़ आप लोगों को बता दूं कि जो आप लोगों का क्वेश्चन पेपर है उसमें क्वेश्चन को दो खंडों में, दो सेक्शन में बांटकर सवाल पूछता है। पहला सेक्शन होता है सेक्शन ए और दूसरा होता है सेक्शन बी। ठीक है, सेक्शन ए जो होता है वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का होता है, टिक मार्किंग वाला, और जो सेक्शन बी होता है वो रिटन होता है, सब्जेक्टिव होता है, जिसमें आप लोगों को लिखना पड़ता है। ठीक है, और वो जो सेक्शन ए होता है जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है उसमें टोटल सौ, सौ क्वेश्चन पूछेगा, सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा, जिसमें ऐसे आप लोगों को क्या करना है, पचास का ही जवाब देना है। यहाँ पर आप लोग ध्यान रखिएगा, मैं अभी बता दे रही हूँ कि सेक्शन ए में कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा, सौ पूछेगा, लेकिन आप लोगों को पचास का ही जवाब देना है। ठीक है, और पचास को छोड़ देना है। अगर पचास से अगर आप लोग एक्स्ट्रा दे दिए, पूरा मान लीजिए साठ दे दिए, सत्तर या फिर पूरा सौ का सौ आंसर दे दिए, तो फिर ऊपर से एक दो तीन कर कर पचास तो गिन लिया जाएगा और उसी का जांच होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग एक चीज़ ध्यान रखना है कि गिन कर आप लोगों को पचास ठो का आंसर देना है। तो चलिए अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर सेक्शन ए लिखा है ना, यहाँ से आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट होता है। ठीक है, देखिए यहाँ पर लिखा भी है दर्ज ज़ैल मारूजी सवालात में से पचास का सही जवाब मुंतखब है। सिर्फ पचास का आप लोगों का सही जवाब देना है। ठीक है, पचास से ज़्यादा देने पर शुरू ही से पचास सवालात जांच जांच किए जाएंगे। ठीक है, तो जो मैं बताई वही चीज़ यहाँ पर लिखा है। तो चलिए सबसे पहला सवाल देखते हैं।
सबसे पहला सवाल है कि हमद खुदाए अज़ोजल में ज़ुल जलाल किसके लिए आया है? तो वो आया है खुदा के लिए, ठीक है। अब देखिए दूसरा सवाल है कि शबनम क्या है? शबनम जो है वो तखल्लुस है, ठीक है। शबनम जो है वो तखल्लुस है। शबनम कमाली जो है, जो कि राइटर है हमद खुदाए अज़ोजल नाम के चैप्टर का, ठीक है, मुसन्निफ़ है शबनम कमाली। और वो जो है शबनम कमाली हैं वो अपना जो अपने शेर में जो नाम इस्तेमाल करती हैं उसी को बोला जाता है तखल्लुस। तो वो क्या इस्तेमाल करती हैं? शबनम इस्तेमाल करती हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर तीसरा सवाल है कि जिस नज़्म में प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए उसे क्या कहते हैं? तो उसे नात कहते हैं, ठीक है। तीन का कितना नंबर ऑप्शन हो जाएगा? बी। जिस न, जिस नज़्म में हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है उसे क्या कहते हैं? नात कहते हैं। और हम्द का मतलब होता है अल्लाह ताला की तारीफ़ करना, ठीक है। अब देखिए चार नंबर सवाल है, सुहैल अज़ीम आबादी कहाँ पैदा हुए? तो सुहैल अज़ीम आबादी पैदा हुए थे पटना में, ठीक। पाँच नंबर सवाल है कि भाभी जान की गैर मौजूदगी में रुकैया भाभी दिल बहलाने और वक्त काटने के लिए क्या करती थी? तो वो ख़तूत लिखा करती थी, ठीक है, ख़तूत लिखा करती थी। पाँच का क्या हो जाएगा? पाँच का डी। छः नंबर सवाल है, नूर की ज़िद क्या है? ठीक है, नूर की ज़िद क्या है? तो वो है जुल्मत। नूर मतलब नूर मतलब रोशनी और जुल्मत मतलब अंधेरा, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। सात नंबर सवाल है कि फ़रार किसका अफसाना है? तो फ़रार जो है वो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का अफसाना है, ठीक है। अब देखिए आठ नंबर सवाल है, कमर जहाँ का पहला अफसाना कौन है? कमर जहाँ का पहला अफसाना है जुनून वफ़ा, ठीक है। सारे क्वेश्चन को आप लोगों को ध्यान से देखते चलना है और माइंड में फिट करते चलना है एक एक चीज़ को। देखिए यहाँ पर नौ नंबर सवाल है कि मादा परस्त सिर्फ हाल में जी रहे होते हैं कि माजी में जी रहे होते हैं कि मुस्तकबिल में जी रहे होते हैं कि हाल माजी मुस्तकबिल दोनों में जी रहे होते हैं। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा। मादा परस्त का मतलब होता है नास्तिक, मतलब जो अल्लाह ताला को नहीं मानता है। वो जो मादा परस्त होते हैं, नास्तिक होते हैं, वो जो चीज़ को देखते हैं सिर्फ उसी पर विश्वास करते हैं, ठीक है। जो चीज़ देखेंगे उसी पर विश्वास करेंगे, मतलब वो प्रेजेंट में उनके सामने जो जो चीज़ें मतलब उपलब्ध है उन्हीं पर वो भरोसा करेंगे। और प्रेजेंट को क्या बोलते हैं? हाल बोलते हैं, ठीक है। तो मादा परस्त जो होते हैं नास्तिक, वो हाल में जी रहे होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया नौ नंबर का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक। दस नंबर सवाल है, निगार अजीम का अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना है? ठीक है, तो वो है नफ्सियाती अफसाना, ठीक, ये हो गया आंसर। ग्यारह नंबर सवाल है कि क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? जब मैं ग्लोबल वार्मिंग नाम का चैप्टर पढ़ा रही थी तो उसमें मैं आप लोगों को बताई भी थी कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए क्वेश्चन भी पूछ दिया है। तो क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस हुआ था 2007 ईस्वी में, ठीक है। बारह नंबर सवाल है, धान के खेतों और गाय गाय भैंस के गोबरों से कौन सी गैस बनती है? तो धान के खेतों और गाय भैंस के गोबरों से मीथेन गैस बनती है, ठीक है। ये भी मैं बताई थी जब मैं ग्लोबल वार्मिंग चैप्टर पढ़ा रही थी तो, ठीक है। तेरह नंबर सवाल है, असारुल सनादीद किसकी तसनीफ़ है? यानी कि असारुल सनादीद जो है ये किसने लिखा है, ठीक है, किसका क्रिएशन है, ठीक है। तो तेरह का क्या हो जाएगा option A, sir Syed. Sir Syed Ahmad Khan ने ही असारुल सनादीद को लिखा है, ठीक है, उनके क्रिएशन है, ठीक।
चौदह नंबर सवाल है कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी के मुताबिक अदब समझने वालों का हल्का रोज़ बरोज़ क्या हो रहा है? ठीक है, तो यहाँ पर पता है आंसर क्या होगा, घटता जा रहा है। ठीक है, यहाँ पर डॉक्टर अब्दुल मुगनी चैप्टर में बताए हैं कि जो अदब समझ, अदब पढ़ने वालों का तो क्या हो रहा है, हल्का लगातार बढ़ते जा रहा है, लेकिन अदब को समझने वालों का हल्का, ठीक है, वो क्या हो जा रहा है, घटते जा रहा है। कोई अदब को समझ नहीं रहा है, पढ़ने वाले तो पढ़ते जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन अदब किसे कहते हैं इसको समझना, ठीक है, इसको समझने वालों की संख्या लगातार क्या हो रही है, घटते जा रही है। तो चौदह का ऑप्शन नंबर बी आंसर होगा। ठीक है, पंद्रह नंबर सवाल देखिए, भीमराव की मादरी ज़ुबान क्या थी? ठीक है, तो भीमराव की जो मादरी ज़ुबान थी वो मराठी थी। ठीक है, सोलह नंबर सवाल है कि आगा हशर कश्मीरी का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है? ठीक है, तो वो है ड्रामा से। ठीक है, आगा हशर कश्मीरी जो है वो ड्रामा लिखते हैं, क्योंकि आप लोगों का चैप्टर ही का क्या नाम था, उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर। ठीक है, तो आगा हशर एक ड्रामा निगार थे, यानी कि ड्रामा को लिखा करते हैं। सोलह का भी आंसर हो गया। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि लुत्फुर रहमान को उर्दू तदरीस के अलावा किस चीज़ से ज़्यादा दिलचस्पी थी? लुत्फुर रहमान उर्दू के अलावा और किस चीज़, किस सब्जेक्ट में ज़्यादा, किस चीज़ में ज़्यादा क्या करते थे, दिलचस्पी रखते थे? तो वो था सियासत में। ठीक है, आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर एटीन है कि ज़मीन के बाशिंदों को कितने तरह के ग्रहण से वास्ता पड़ता है? तो ज़मीन के बाशिंदे जो होते हैं, जो लोग होते हैं, ठीक है, उनमें दो तरह का ग्रहण दिखाई देता है, एक सूरज ग्रहण सोलर इक्लिप्स और दूसरा चंद्र ग्रहण यानी कि लूनर इक्लिप्स। दो ही तरह का ग्रहण होता है ना, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दो। ठीक है, सवाल नंबर उन्नीस है कि आर्य सिद्धांत और तंत्र किताब कहाँ लिखी गई? तो आर्य सिद्धांत और तंत्र तरेगना में लिखा गया। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर, जिसको आर्यभट्ट ने लिखा था। चलिए सवाल नंबर बीस है कि ज़मीन किसका तवाफ़ करती है? ज़मीन यानी कि हम लोगों का जो पृथ्वी है वो किसका तवाफ़, किसके चारों ओर घूमती है? तो वो सूरज के चारों ओर घूमती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी आंसर हो गया। इक्कीस नंबर सवाल है, नज़ीर अहमद की वफ़ात कब हुई? यानी कि नज़ीर अहमद का इंतकाल कब हुआ, वो किस किस वक्त इस दुनिया से रुखसत हो गए? ठीक है, तो इस, वो हुए थे उन्नीस सौ दस ईस्वी को, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, अब आगे बढ़िए सवाल नंबर बाईस की तरफ, ट्वेंटी टू, गालिब का असल नाम क्या था? यानी कि गालिब का रियल नेम क्या है? ठीक है, तो वो है असदुल्लाह खां गालिब। देखिए यहाँ पर असदुल्लाह खां भी गालिब है, लेकिन ये गलत हो जाएगा। ठीक है, ये होगा असदुल्लाह खां गालिब, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तेईस नंबर सवाल है, गदर का वाक़या कब हुआ था? तो गदर का वाक़या हुआ था अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। ठीक है, चौबीस नंबर सवाल है कि शामिल निसाब मकतूब शहबाज ने किसके नाम लिखा है? शामिल निसाब जो ख़त है, आप लोगों के जो बुक में ख़त दिया गया है, ठीक है, जो कि शहबाज द्वारा लिखा गया है, वो जो शहबाज है वो ख़त लिखे हैं, वो किसको लिखे हैं, किसके लिए लिखे हैं वो ख़त? ठीक है, तो वो अपने बेटी के नाम लिखे हैं, बेटियों के लिए लिखे हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया। पच्चीस का, पच्चीस नंबर सवाल है कि अब्दुल गफूर शहबाज का ताल्लुक़ किस सूबा से था? ठीक है, अब्दुल गफूर किस सूबे से थे? तो पच्चीस का क्या हो जाएगा आंसर, बिहार। अब्दुल गफूर का ताल्लुक़ बिहार से था।
ठीक, आगे बढ़िए। छब्बीस नंबर सवाल है कि मेहदी अफादी ने कितनी शादियाँ की? तो मेहदी अफादी ने तीन शादियाँ की। ठीक है, ये भी मैं इंपॉर्टेंट जब चैप्टर पढ़ा रही थी इसको भी मैं बताई थी। ठीक है, अब देखिए सवाल नंबर ट्वेंटी सेवन है कि शामिल निसाब इंटरव्यू में किसका इंटरव्यू लिया जा रहा है। ठीक है, तो वो तो बेदी बेदी का इंटरव्यू लिया जा रहा है, क्योंकि चैप्टर का नाम है बेदी से इंटरव्यू। किससे इंटरव्यू? बेदी से इंटरव्यू। और लेने वाले कौन है? इस्मत चुगताई और अहमद फराज। ठीक है, दो जो इंसान है वो बेदी से इंटरव्यू लेते हैं। ये चैप्टर को मैं पढ़ा रही थी तभी मैं आप, आप लोगों को बताई थी। ठीक है, सवाल नंबर ट्वेंटी एट है कि फैयाज़ रिफ़त का ताल्लुक़ किस शोबे से था। ठीक है, तो फैयाज़ रिफ़त जो है उनका ताल्लुक ऑल इंडिया रेडियो से था। फैयाज़ रिफ़त जो इस्मत जो बेदी से क्या लिए थे, इंटरव्यू लिए थे, इस्मत चुगताई भी थी और फैयाज़ रिफ़त, ये दोनों बेदी से इंटरव्यू लिए थे। तो जो इस्मत चुगताई थी वो तो एक नावल निगार थी और अफसाना निगार भी थी, दोनों थी। और फैयाज़ रिफ़त का ताल्लुक ऑल इंडिया रेडियो से भी था। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ट्वेंटी नाइन सवाल, चकबस्त की पैदाइश कहाँ हुई? ठीक है, तो चकबस्त की पैदाइश कहाँ हुई थी? फैज़ाबाद में। ठीक है, सवाल नंबर तीस है कि शामिल निसाब नज़्म मुनाजिर फ़ितरत या फिर मुनाजिर कुदरत, दोनों का मतलब एक ही होता है, मुनाजिर फ़ितरत या फिर मुनाजिर कुदरत के शायर कौन है। ठीक है, इसको किसने लिखा है मुनाजिर कुदरत नाम का चैप्टर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चकबस्त ने लिखा है। ठीक है, ये हो गया आप लोगों का आंसर। सवाल नंबर थर्टी वन है कि जगन्नाथ आज़ाद का ताल का इंतकाल कब हुआ। ठीक है, यानी कि जगन्नाथ आज़ाद जो है उनकी मौत कब हुई, तो थर्टी वन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए दो हज़ार चार ईस्वी को। ठीक है, सवाल नंबर थर्टी टू है कि परवेज शादी ने किस साल मैट्रिक किया था। देखिए इसमें भी पूछ दिया कि किस साल मैट्रिक किए थे। ठीक है, परवेज शादी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ पच्चीस, ऑप्शन नंबर ए। आप लोगों को ये भी याद करना पड़ेगा कि वो किस सन में यानी कि किस साल वो मैट्रिक का इम्तिहान पास किए हैं। ठीक है, चलिए सवाल नंबर थर्टी थ्री देखिए कि मर्ज तनफ़्फ़ुस से किसकी मौत हुई थी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी परवेज शाहदी की। ठीक है, जब मैं चैप्टर पढ़ा रही थी ये परवेज शाहदी वाला तो मैं आप लोगों को बताई थी ये चीज़। Chapter number thirty question number thirty four है कि बिजली का खंबा के शायर कौन है। ठीक है, बिजली के खंबा के चैप्टर के राइटर कौन है, तो वो है निदा फाजली। ठीक है, थर्टी फोर का ऑप्शन नंबर डी हो गया आंसर। आइए अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर थर्टी फाइव है कि निदा फाजली ने अपने नज़मों में समाज के किस तबके के मसाइल को उभारा है। ठीक है, तो वो कमज़ोर तबके को मसाइल को निदा फाजली ने अपने किस अपने नज़म में उभारा है। ठीक है, तो ये हो गया आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखिए, नज़म बहुत आसान थी पहले किस तरह की नज़म है। ठीक है, तो ये जो नज़म बहुत आसान थी पहले, ये जो नज़म है ये एक आज़ाद नज़म है। याद रखिएगा क्या नज़म है? आज़ाद नज़म है, ये पाबंद नज़म नहीं है, आज़ाद नज़म है। ठीक है, आगे बढ़िए। सवाल नंबर थर्टी थर्टी सेवन, हाँ, सैयद मोहम्मद जाफ़री के वालिद का क्या नाम था? सैयद मोहम्मद जाफ़री के वालिद का नाम था सैयद मोहम्मद अली जाफ़री। ठीक है, चैप्टर पढ़ा रही थी तो ही मैं बताई थी। अगर आप लोग मेरा चैप्टर पढ़े हैं सीक्वेंस में तो आप लोगों को मालूम होगा और सारा का आंसर भी आप लोगों को मालूम होगा। ठीक है, चैप्टर नंबर थर्टी एट है कि नज़्म, सॉरी क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, हाँ, नज़्म खड़ा डिनर के शायर कौन है? ठीक है, नज़्म खड़ा डिनर को के लिखने वाले कौन है, किसने खड़ा डिनर नाम के चैप्टर को लिखा है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सैयद मोहम्मद जाफरी ने ही खड़ा डिनर नाम के चैप्टर को लिखा है। सवाल नंबर थर्टी नाइन है, उनतालीस है कि रजज किस सिन्फ शायरी का हिस्सा है? ठीक है, रजज जो है वो किस सिन्फ शायरी का हिस्सा है? तो वो है मर्सिया। ठीक है, मरसिया में, मरसिया आप लोगों को मालूम होता है ना, मालूम है ना कि मरसिया का मतलब होता है किसी के इंतकाल पर मातम करना। ठीक है, उसी को बोलते हैं मरसिया। ठीक है, उसके मतलब दुख दर्द को और उसकी यादों को याद करके लिखना ही क्या कहलाता है? मरसिया कहलाता है। और मरसिया में रजज ज़रूरी होता है। ठीक है, चलिए सवाल नंबर फोर्टीन है कि जिस नज़्म में किसी एक मरने, किसी के मरने पर गम का इजहार किया जाए उसे क्या कहते हैं? तो किसी, जिस नज़्म में किसी के मरने पर, किसी की मौत पर गम का इजहार किया जाता है उसको बोलते हैं हम लोग मरसिया। ठीक है, देखिए मैं आप लोगों को अभी बताई कि मरसिया में क्या होता है, किसी के मरने पर उसकी यादों को ताज़ा करके उसकी, उसके गम में डूब करके उसके बारे में अगर कुछ लिखा जाता है उसको बोलते हैं मरसिया, और मरसिया में रजज ज़रूरी होता है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखिए, एक मिनट, हाँ, तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि गालिब के आबा अजदाद कहाँ से हिंदुस्तान आए थे, यानी कि गालिब के जो बाप दादा थे, ठीक है, वो कहाँ से हिंदुस्तान आए थे। ठीक है, तो ये हो जाएगा ईरान से, ईरान से हिंदुस्तान आए थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है कि शायर की हैसियत से गालिब की तबीयत कैसी थी। ठीक है, तो शायर की हैसियत से गालिब की जो तबीयत थी वो जिद्दत पसंद थी। ठीक, सवाल नंबर फोर्टी थ्री है कि शौक़ के वालिद का नाम क्या था। ठीक है, शौक़ लखनवी जो है, जो कि चैप्टर में आप लोगों को पढ़ना है, उनके वालिद का नाम क्या था। ठीक है, तो वो था आगा अली ख़ान। ठीक, सवाल नंबर फोर्टी फोर कि मसनवी ज़हर इश्क में किसकी लड़की का तज़किरा हुआ है। जो मसनवी है चैप्टर आप लोगों के बुक में ज़हर इश्क, उस ज़हर इश्क चैप्टर में किस लड़की के बारे में डिस्कस की गई है। ठीक है, तो वो है सौदागर की लड़की। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है कि शौक़ लखनवी का पूरा नाम क्या है। ठीक है, तो शौक़ लखनवी का पूरा नाम है तसद्दुक़ हुसैन खान। ठीक है, आगे बढ़िए। छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि नसीम की वफ़ात कितने साल की उम्र में हो गई थी। तो नसीम की वफ़ात जो हुई थी वो हुई थी चौंतीस साल की उम्र में, थर्टी फोर। ठीक, ऑप्शन नंबर बी हो गया आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखिए, बकावली किस मसनवी की किरदार है। ठीक है, बकावली जो है वो किस मसनवी की किरदार है, किस मसनवी से, किस मसनवी में उसकी डिस्कस की गई है बकावली की। ठीक है, तो वो है गुलजार नसीम। गुलजार नसीम का आप लोगों का एक छोटा सा इक़्तिबास पढ़ना है, एक छोटा सा कहानी पढ़ना है बोलूँ तो आप लोगों के बुक में, जिसमें बकावली के बारे में जिक्र की गई है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़िए। सवाल नंबर 48 है कि गंगा प्रसाद कोल दयाशंकर नसीम के कौन थे? जो गंगा प्रसाद कोल थे वो दयाशंकर नसीम के कौन थे? तो वालिद थे, ठीक है। और देखिए सवाल नंबर 49 है कि मसफ़ी के जाए पैदाइश कहाँ है, ठीक है, यानी कि मसफ़ी जो है वो किस जगह पर पैदा हुए, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अमरोहा में, ठीक। चलिए सवाल नंबर 50, देखिए 50 पर आ गए हैं लोग, पूरा 100 क्वेश्चन है, ठीक है। तो सवाल नंबर 50 देखिए, कौन मशहूर शायर मसफ़ी के शागिर्द थे? तो मतलब कौन मशहूर शायर जो है मसफ़ी के स्टूडेंट थे, ठीक है। शागिर्द मतलब क्या होता है? स्टूडेंट। तो कौन जो शायर थे वो मसफ़ी के स्टूडेंट थे? तो वो थे, 50 का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए आतिश, ठीक है। सवाल नंबर 51 है कि मुबारक अजीम आबादी के वालिद का क्या नाम था? मुबारक अजीम आबादी के वालिद का नाम क्या था? वो था फ़िदा हुसैन वामक, ठीक है। चैप्टर पढ़ा रही थी तभी मैं आप लोगों को ये सारी चीज़ें बता चुकी हूँ और इसलिए मैं बोल रही हूँ कि आप लोगों को चैप्टर भी पढ़ना ज़रूरी होता है। ऑलरेडी मैं सारा चैप्टर, चैप्टर वाइज पढ़ाई हूँ, तो आप लोग इसी चैनल के प्ले प्लेलिस्ट में उर्दू दरख्शा 10 के नाम से प्लेलिस्ट, आप लोग जाकर इस चैप्टर को, सारे चैप्टर को पढ़ सकते हैं। पूरा बुक ही मैं कंप्लीट करा चुकी हूँ, ठीक है। सवाल नंबर 52 है कि जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो उस गज़ल को क्या कहते हैं, ठीक है। तो उस गज़ल को बोलते हैं हम लोग गैर मुरद्दफ़, ठीक है। सवाल नंबर 53 है, अहमद फ़िराज़ का ताल्लुक़ किस मुल्क से है? अहमद फ़िराज़ का ताल्लुक़ जो है वो पाकिस्तान से है, ठीक। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 54 फटाफट कंप्लीट कीजिए, हर एक एक सवाल को अपने माइंड में फिट करते चलिएगा, ठीक है। सवाल नंबर 54 है कि हसन नईम का सन पैदाइश कहाँ है, क्या है उनका सन पैदाइश, किस साल में वो पैदा हुए हसन नईम, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1924, ऑप्शन नंबर बी, ठीक। आगे बढ़िए, सवाल नंबर 55 है कि परवीन शाकिर किस हैसियत से मशहूर हैं, ठीक है। तो क्या वो गज़ल लिखती हैं, क्या वो मरसिया लिखती हैं, क्या वो दास्तान लिखती हैं, कि वो नाविल निगार है, नॉवेल लिखती हैं? तो वो जो है परवीन शाकिर, वो पता है क्या लिखती हैं? वो गज़ल लिखा करती हैं। मैं आप लोगों को ये चैप्टर बताई भी हूँ, ठीक है, पढ़ाई भी हूँ। परवीन शाकिर गज़ल लिखा करती है, तो ऑप्शन नंबर ए आंसर हो गया उसका। सवाल नंबर 56 है कि इरफान सिद्दीकी का इंतकाल कब हुआ, इरफान सिद्दीकी की मौत कब हुई, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा 2004 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी। सवाल नंबर 57 है, शामिल निसाब दोहे के शायर कौन है, ठीक है। दोहा जो आप लोगों के बुक में दिया गया है, दोहा नाम का चैप्टर, उसके शायर कौन है, किसने लिखा है इस दोहा नाम के चैप्टर को, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ज़फ़र गोरखपुरी। ज़फ़र गोरखपुरी ने ही इस दोहे नाम के चैप्टर को लिखा है, ठीक। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 58 है कि दोहा में कितने मिसरे होते हैं? तो दोहा में जो है दो मिसरे होते हैं। देखिए दो से दोहा और दो से दो, दोहा में दो मिसरे होते हैं। ये मैं आप लोगों को जब दोहा नाम का चैप्टर पढ़ाई थी उसमें हर एक एक चीज़ दोहा के बारे में मैं समझाई थी, ठीक। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 59 है कि उर्दू में गीत की शमूलियत किस शायरी के ज़रिए हुई थी? तो वो हिंदी से, हिंदी से, हिंदी में, हिंदी में गीत को लिखा जाता है और हिंदी से ही उर्दू में गीत आया है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि उर्दू में गीत की शमूलियत किस शायरी के ज़रिए हुई थी, तो वो हिंदी में, ठीक है।
अब देखिए सवाल नंबर सिक्सटी यानी कि साठ नंबर सवाल है कि सलाम मछली शहरी कब पैदा हुए? ठीक है, सलाम मछली शहरी कब पैदा हुए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, सवाल नंबर सिक्सटी वन है, उर्दू शायरी का पहला दबिस्तान कौन है? ठीक है, उर्दू शायरी का पहला दबिस्तान तो वो है दबिस्तान दक्कन। ठीक, सवाल नंबर सिक्सटी टू कि आज़ाद के, आज़ादी के बाद हिंदुस्तान में नए रियासतों की तश्कील किन बुनियादी बुनियादों पर अमल में आई? तो वो है लसानी, ठीक है, लैंग्वेज पर। ठीक है, जब हम लोग का हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था उस वक्त जो राज्य है उनको अलग अलग खंडों में बांटा गया भाषा के आधार पर, लैंग्वेज के आधार पर। जो मराठी बोलने वाले हैं उनको अलग राज्य में, जो पंजाबी बोलने वाले हैं उसको पंजाब राज्य में, जो गुजराती बोलने वाले हैं उसको गुजरात राज्य में, जो बिहारी लैंग्वेज में बोलते हैं उनको बिहारी में। ठीक है, तो इस तरह लैंग्वेज लसानी के तौर पर क्या हुआ था, तश्कील हुआ था आज़ादी के बाद हिंदुस्तान की। ठीक है, आगे बढ़िए, सवाल नंबर सिक्सटी थ्री है कि अफसाना सेकेंड हैंड के अफसाना निगार कौन है? जो आप लोग के रोशनी बुक में सेकेंड हैंड नाम का चैप्टर है, उस सेकेंड हैंड नाम के चैप्टर के लिखने वाले कौन है? वो अफसाना के यानी कि कहानी की कहानीकार कौन है, लिखने वाले कौन है? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वैकुम मोहम्मद बशीर। ठीक, सवाल नंबर सिक्सटी फोर की बात आती है। देखिए सवाल नंबर चौंसठ है कि वात्रक नदी किस सूबा में वाक़ई है? ठीक है, वात्रक नदी जो है वो गुजरात, गुजरात में वाक़ई है। ठीक है, गुजरात से होकर गुजरती है। चौंसठ का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए सवाल नंबर सिक्सटी फाइव है कि कर्नाटक की ज़ुबान क्या है? तो कर्नाटक की ज़ुबान, ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, वो है कन्नड़। इस चैप्टर को मैं पढ़ा रही थी तभी मैं बताई थी। ठीक, चलिए सवाल नंबर सिक्सटी सिक्स है कि केतु किस जुर्म में जेल जाता है? ठीक है, तो जब केतु जो है वो किस किस जुर्म में जेल जाता है तो वो जंगल काटने के जुर्म में जाता है, क्योंकि इसके जो मालिक रहते हैं केतु के, वो इससे क्या करवाते हैं, जंगल कटवाते हैं, पेड़ पौधे कटवाते हैं। ठीक है, और उससे वो लाभ कमाते हैं, लेकिन केतु बेचारा जो है दो चार पैसे की लालच में जंगल को काटता है और फिर जेल चला जाता है। और जब केतु जेल चला जाता है तो उसकी जो बीवी रहती है वो उसके जगह पर काम करती है। ठीक है, तो ये चैप्टर मैं पढ़ा रही थी तभी मैं आप लोगों को बताई थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखिए, आसाम में कौन कौन ज़ुबान बोली जाती है? तो ये तो बहुत सिंपल है, आप लोग खुद से भी बता सकते हैं कि आसाम में जो है ना वो आसामी ज़ुबान बोली जाती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है कि पिशाची अपभ्रंश से कौन ज़ुबान निकली है? पिशाची अपभ्रंश, देखिए पिशाची अपभ्रंश से कौन सी ज़ुबान, कौन सी लैंग्वेज निकली है? ठीक है, तो इसका पता है राइट आंसर क्या होगा? वो पंजाबी होगा। पंजाबी ज़ुबान जो है, पंजाबी भाषा पैशाची अपभ्रंश से निकला हुआ है। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन है कि बारिश की एक सुबह किसकी तख्लीक है? बारिश की एक सुबह किसकी तख्लीक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सीताकांत महापात्रा का। ठीक है, मतलब बारिश की एक सुबह नाम का जो चैप्टर है आप लोगों के बुक में, उसकी तख्लीक मतलब उसको लिखने वाले कौन है? सीताकांत महापात्रा। ठीक, तो ये हो गया आंसर। चलिए आगे की तरफ बढ़िए। अगला सवाल है कि शामिल निसाब नज़्म वह मुलाकात किस ज़ुबान की लफ्ज़ है। ठीक है, ये जो आप लोगों का नज़्म आप लोगों के रोशनी बुक में दिया गया है जिसका नाम है वह मुलाकात, इस नज़्म के लिखने वाले कौन है। ठीक है, सॉरी यहाँ पर किस ज़ुबान, सॉरी ये जो नज़्म है ये किस ज़ुबान, किस लैंग्वेज की नज़्म है, किस लैंग्वेज में लिखा गया है ये नज़्म, ये चैप्टर। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ये मलयालम ज़ुबान में लिखा गया है। ठीक है, वह मुलाकात नाम का जो चैप्टर है ये मलयालम ज़ुबान में लिखा गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 71 है कि पढ़ेगा किस तरह का फेल है। देखिए यहाँ पर अब बात आ गई उर्दू ग्रामर की, इसकी बात आ गई उर्दू ग्रामर की, और उर्दू ग्रामर में ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, अगर आप लोग उर्दू ग्रामर पर कमांड कर लेते हैं तो क्वेश्चन में तो क्वेश्चन पेपर में आप लोग कम से कम 25% या फिर 30% तो उर्दू ग्रामर से ही क्वेश्चन पूछता है। तो अगर आप लोग उर्दू ग्रामर कंप्लीट कर लेते हैं तो आप लोग ये जो आप लोग के क्वेश्चन पेपर में आएगा ना क्वेश्चन उर्दू ग्रामर से रिलेटेड, तो ये आप लोग खुद से भी बना सकते हैं। ठीक है, और उर्दू ग्रामर मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, यही उर्दू ग्रामर के नाम से प्लेलिस्ट सेव है, आप लोग जाकर वहाँ से पढ़ सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर क्वेश्चन पर हम लोग ध्यान दें कि 71 नाम का जो 71 नाम का क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि पढ़ेगा किस तरह का फेल है। ठीक है, तो पढ़ेगा, यहाँ पर फ्यूचर की बात हो रही है। प्रेजेंट को हम लोग बोलते हैं हाल, क्या बोलते हैं हाल, पास्ट को बोलते हैं हम लोग माजी। ठीक है, और फ्यूचर को बोलते हैं हम लोग मुस्तकबिल। ठीक है, तो पढ़ेगा, इसमें आ, पढ़ने वाले मतलब पढ़ेगा, बाद में पढ़ने की बात हो रही है, फ्यूचर में पढ़ने की बात हो रही है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, मुस्तकबिल यानी कि फ्यूचर। ठीक है, यहाँ पर पढ़ेगा क्या है, फ्यूचर की बात हो रही है, तो ये हो गया आंसर। क्वेश्चन नंबर 72 है कि दर्ज ज़ैल में ख़िताब कौन है। ठीक है, तो दर्ज ज़ैल में वो पता है खिताब कौन है, ऑप्शन नंबर बी खान बहादुर। ठीक है, खान बहादुर जो है वो खिताब है, और वैसे भी ये खिताब क्या है, तखल्लुस क्या है, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं आप लोग को उर्दू ग्रामर में ही बताई हूँ। ठीक, चलिए आगे बढ़िए। सवाल नंबर 73 है कि मुनासिब लफ्ज़ से जुमला मुकम्मल कीजिए। तुम कहाँ जाते है होता है कि हो होता है कि है होता है कि हूँ होता है, तो ये आप लोग खुद से भी लगा सकते हैं। तुम कहाँ जाते हो, वो होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ऑप्शन, तुम कहाँ जाते हो, क्योंकि कहाँ जाते हैं तो होगा नहीं, तुम कहाँ जाते हैं ऐसा कभी सुने हैं, तुम कहाँ जाते हूँ ऐसे कभी सुने हैं आप लोग, तुम कहाँ जाते हैं ऐसा होता है, तुम कहाँ जाते हो होता है, ये होता है। ठीक है, चलिए बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। चलिए सवाल नंबर 74 है कि मगरिब की जिद क्या है, यानी कि मगरिब का उल्टा क्या है। ठीक है, तो मगरिब का उल्टा है मशरिक, सिंपल। सवाल नंबर 75 है कि ईंट से ईंट बजाना का मतलब क्या है, तो ईंट से ईंट बजाना का मतलब होता है निस्तो नाबूद कर देना। ठीक, आगे बढ़िए। सवाल नंबर 76 है कि शौक़ का मुतरादिफ क्या होगा, तो शौक़ का जो मुतरादिफ यानी कि पर्यायवाची शब्द, समान अर्थ रखने वाला शब्द क्या होगा, तो वो हो जाएगा सेवेंटी सिक्स का ए, ऑप्शन नंबर ए, ज़ौक, शौक व ज़ौक बातें की है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन है कि बागीचा इस्म की कौन सी किस्म है? ठीक है, बागीचा जो है वो इस्म की कौन सी किस्म है? तो वो है इस्म मुसग्गर। इस्म मुसग्गर, मुसग्गर का मतलब होता है छोटा किया हुआ। अब देखें बाग, ठीक है, और बाग से क्या कर दिया गया है? बागीचा, यानी कि मतलब बाग से क्या है, बाग से छोटा कर दिया गया है बागीचा, लास्ट में च लग गया है तो बागीचा क्या है, छोटा कर दिया गया है, इसलिए कौन सा इस्म हो गया, इसमें मुसग्गर हो गया, ऑप्शन नंबर बी हो गया आंसर। चलिए आगे बढ़िए, सवाल नंबर सेवेंटी एट है कि रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? ठीक है, रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सेवेंटी एट का, ऑप्शन नंबर डी, चार मिसरे होते हैं, इसको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है कि मदा का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ शायरी से है? ठीक है, तो वो है कसीदा से। ठीक है, इसको भी याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर एटी है, यानी कि अस्सी, इसमें जमा, इसमें जमा की मिसाल है, इसमें जमा यानी कि प्लूरल, ठीक है, प्लूरल बहुवचन आप लोग पढ़े हैं ना, एक वचन बहु, एक वचन मतलब कोई एक वस्तु को आप लोग बोलेंगे एक वचन, और एक से ज़्यादा है तो उसको बहुवचन प्लूरल बोलेंगे। तो यहाँ पर भी ये जमा होता है ना, वो प्लूरल ही होता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एटी का क्या हो जाएगा आंसर, ऑप्शन नंबर बी। देखिए यहाँ पर जो फौज है वहाँ पर ये प्लूरल क्यों नहीं होगा, बहुवचन क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पर एक फौज की बात हो रही है, यहाँ पर एक लड़की की बात हो रही है, यहाँ पर एक औरत की बात हो रही है, लेकिन यहाँ पर देखिए बहुत सारी लड़कियाँ, तो ये क्या है, बहुवचन है, प्लूरल है, और प्लूरल को उर्दू में बोलते हैं जमा। ठीक है, तो लड़कियां क्या हो गया, जमा। फौज नहीं होगा यहाँ पर, क्योंकि फौज यहाँ पर एक फौज की बात हो रही है, बहुत सारे फौज रहते तब ना, फौजें, ठीक है, तब होता। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर एटी वन है कि काम करने वाले को क्या कहते हैं? ठीक है, तो काम करने वाले को हम लोग बोलते हैं फाइल। ठीक है, मफूल होता है ऑब्जेक्ट, ठीक है, और फेल होता है आप लोगों का, यहाँ पर एक मिनट, एक मिनट, हाँ हाँ, चलिए, काम करने वाले को हम फाइल कहते हैं, एक मिनट, हम्म, चलिए क्वेश्चन नंबर एटी टू है कि इसमें अगर गनती, सॉरी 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 इसमें अगर गिनती में एक से ज़्यादा हो तो क्या कहते हैं? इसमें यानी कि नाउन अगर गिनती में एक से ज़्यादा हो जाए, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं? अगर कोई वस्तु एक है, कोई इसमें नाम एक है, तो समझिए वो एक वचन यानी कि वाहिद है, ठीक है, और अगर एक से ज़्यादा हो जाए यानी कि बहुवचन प्लूरल यानी कि जमा है, तो यहाँ पर बयासी का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए फटाफट। क्वेश्चन नंबर एटी थ्री है कि किसी काम की करने का शक किस फेल में होता है? ठीक है, किस फेल में मिलता है, किसी काम को करने का शक किस फेल में मिलता है? ठीक है, तो वो मिलता है एहतमाली में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटी फोर है कि जेल में, जेल में कलमा कौन है? कलमा कौन है? कलमा का मतलब होता है जिसका मतलब कुछ मतलब हो। देखिए यहाँ पर वाई का कुछ मतलब है, वाई का कुछ मतलब है, कुछ मतलब नहीं है। यहाँ पर देखिए वगड़ा का भी कोई मतलब नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, झगड़ा। झगड़ा का मतलब समझ में आ रहा है कि मतलब झगड़ा होता है। ठीक है, तो चौरासी का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, झगड़ा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 85 है कि अहमद लकड़ी की कुर्सी पर बैठा है, इस जुमले में फेल कौन है, ठीक है। अहमद लकड़ी की कुर्सी पर बैठा है, इस जुमले में फेल, फेल मतलब समझते हैं, यहाँ पर एक मिनट, यहाँ पर मैं आप लोगों को बताने वाली थी, मफऊल बोलते हैं ऑब्जेक्ट को, ठीक है, और फाइल बोलते हैं काम करने वाले को जो काम करता है, और फेल कहते हैं वर्ब को, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को बताना है क्वेश्चन नंबर 85 में कि अहमद लकड़ी की कुर्सी पर बैठा, इसमें फेल कौन है, यानी कि क्या काम हो रहा है, ठीक है, वर्ब क्या है इसमें आप लोगों को बताना है। तो इसमें वर्ब क्या हो रहा है जी, क्रिया क्या हो रही है, बैठने की क्रिया हो रही है। इसमें अहमद जो है वो काम करने वाला है, फाइल है, लकड़ी की कुर्सी ये क्या है, मफऊल है, ये ऑब्जेक्ट है, और बैठना, बैठना क्या है, क्रिया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बैठना, बैठा हुआ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आप, आप, आप लोगों का option number D right answer, ये है फेल आप लोगों का, ठीक है, ये क्रिया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 86 है कि सही जुमले मुंतखब कीजिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए अर्जुन ने देखा, अर्जुन देखा, अर्जुन से देखा, अर्जुन ने देखी, इसका मतलब क्या है, राइट पेयर, सही सेंटेंस क्या है, या तो आप लोग खुद से भी बना लेंगे। इसका ऑप्शन नंबर ए होगा अर्जुन ने देखा, क्योंकि अर्जुन देखा ये उतना अच्छा नहीं लग रहा है, अर्जुन से देखा ऐसे कभी सुने हैं, अर्जुन देखा ये भी नहीं होता है, अर्जुन ने देखी ऐसे नहीं होता है, अर्जुन ने देखा, ठीक है। तो ये option number A right answer हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 87 है कि गाय का मुज़क्कर क्या है। देखिए गाय जो है वो मुअन्नस है, यानी कि स्त्रीलिंग है, क्या है, स्त्रीलिंग है, फीमेल है गाय, लिखे, लेकिन इसका मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग क्या होगा, ठीक है, तो वो होगा ऑप्शन नंबर सी बैल। गाय क्या है, फीमेल है, और इस बैल क्या हो गया, वो मुज़क्कर हो गया, मतलब वो मेल हो गया, ठीक। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 88, एक मिनट, हाँ क्वेश्चन नंबर 88 है कि मुतज़ाद अल्फाज की मिसाल है, ठीक है। मुतज़ाद मतलब होता है उल्टा, ठीक है। तो 88 का 88 का आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का, ऑप्शन ए नशीब व फिराज, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 89 है कि गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है क्या कहलाता है, ठीक है। गज़ल का जो आखिरी शेर होता है जिसमें शायर अपना नाम इस्तेमाल करता है उसको क्या कहते हैं, एक मिनट, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं हम लोग मक्ता, ठीक है। 89 का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। गज़ल जो है तो उसके आखिरी शेर को हम लोग मक्ता कहते हैं, और शुरू के शेर को, पहले वाले शेर को, गज़ल के जो शुरू का शेर होता है उसको बोलते हैं हम लोग मतला, लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है आखिरी शेर को, ठीक है, आखिरी शेर को, तो आखिरी शेर को तो मतलब मक्ता कहते हैं, तो ये हो गया ऑप्शन नंबर बी आंसर। चलिए सवाल नंबर 90 यानी कि 90 है कि कलमा जामिद की मिसाल है, ठीक है, कलमा जामिद की मिसाल है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नब्बे, नब्बे का ऑप्शन नंबर ए पहाड़, ठीक है। जामिद का मतलब होता है कि वह लफ्ज़ जो किसी से ना बना हो और ना ही उससे कोई और लफ्ज़ बने, ठीक है, उसको बोलते हैं जामिद, इसमें जामिद, ये मैं उर्दू ग्रामर में पढ़ाई हूँ, ठीक है। जैसे कि पढ़ना से पढ़ने वाला, पढ़ने वाली, पढ़ पढ़ता है, पढ़ो, इस तरह बना सकते हैं। लिखना से लिखने वाला, लिखने वाली, सुनना से सुनने वाला, सुनना, लेकिन पहाड़ से पहाड़ों, पहाड़, ये कुछ नहीं ना बन सकता है, ठीक है। तो पहाड़ क्या हो गया, इसमें जामिद हो गया। चलिए।
क्वेश्चन नंबर 91 है कि अहमद पटना जा रहा है, इसमें फेल क्या है? ठीक है, अहमद पटना जा रहा है, इसमें फेल क्या है? फेल का मतलब क्या होता है? वर्ब, क्रिया। तो यहाँ पर क्रिया क्या हो रही है? जाने की क्रिया हो रही है, अहमद जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जा रहा है। ठीक, चलिए फटाफट आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 92 है, मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब में गालिब क्या है? तो ये मैं आप लोगों को जब चैप्टर पढ़ा रही थी वहाँ पर भी बताई थी, और ये आप लोगों को ऐसे ही मालूम होगा कि मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब में जो गालिब है वो तखल्लुस है। बानवे का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर 93 है, यानी कि तिरानवे नंबर क्वेश्चन है कि फ़िक्र की जमा क्या होगा, यानी कि फ़िक्र का प्लूरल क्या होगा, तो वो होगा अफकार। ठीक, चलिए सवाल नंबर 94 है कि ज़हीन तालिब इल्म में ज़हीन क्या है? ठीक है, ज़हीन तालिब इल्म मतलब इंटेलिजेंट, तालिब इल्म मतलब होता है स्टूडेंट। ठीक है, तो इंटेलिजेंट स्टूडेंट में जो इंटेलिजेंट है यानी कि ज़हीन है वो क्या है? ठीक है, इंटेलिजेंट जो है यानी कि ज़हीन जो है वो क्या है? ठीक है, तो वो है सिफत, एडजेक्टिव। सिफत का मतलब होता है एडजेक्टिव, और एडजेक्टिव तो उसे कहते हैं ना जो सही और मतलब जो अच्छा बुरा का पहचान कराए। ठीक है, तो यहाँ पर इसके बारे में क्या हो रहा है, तालिब स्टूडेंट के बारे में क्या बात हो रही है कि जो स्टूडेंट है वो क्या है, इंटेलिजेंट है। ठीक है, तेज़ तरार है, तो इसी क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सिफत हो जाएगा, एडजेक्टिव होगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर 95 देखिए, तुम आए थे कौन सेगा है? ठीक है, तुम आए थे ये कौन सा सेगा है? तो ये है वाहिद हाजिर। तुम यानी कि वाहिद, तुम लोग रहता तो जमा हो जाता। ठीक है, तुम है तो क्या हो जाएगा, वाहिद यानी कि सिंगुलर। ठीक है, आए थे, ठीक है, आए थे यानी कि बहुत पहले आए थे, तो वो होता है हाजिर। ठीक, ये हो गया आप लोगों का आंसर। चलिए आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर 96 की तरफ, माजी बईद की पहचान कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को बताना है 96 में माजी बईद की पहचान। तो ये भी तो उर्दू ग्रामर का टॉपिक ही है, उर्दू ग्रामर में ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, तो माजी बईद की पहचान है वह आया था। ठीक है, वह आया था, तो ये हो गया आप लोग। बईद का मतलब होता है वो काम जो बहुत पहले कर कर दिया गया है। ठीक है, तो वह आया यानी कि वो अभी आया था, तो ये तो होगा ही नहीं। वह आया है ये भी नहीं होगा। वह आता था ये भी नहीं है। वह आया था यानी कि बहुत पहले आया था। बईद का मतलब होता है वह काम जो बहुत पहले कर दिया गया है, बहुत दिन हो गया है किए हुए। ठीक है, ये छियानवे नाइन्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन है कि इब्न मरियम किसकी मिसाल है? ठीक है, तो इब्न मरियम जो है वो कुनियत की मिसाल है। कुनियत उसके कहते हैं, उसे कहते हैं वह नाम होता है जो माँ बाप अपने, जो माँ बाप के नाम से पुकारा जाता है। ठीक है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इब्न मरियम कहा जाता है। इब्न का मतलब वो क्या है, इब्न मरियम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इब्न मरियम इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो मरियम के बेटे थे। ठीक है, इब्न मरियम यानी कि मरियम का बेटा। ठीक, तो ऑप्शन नंबर सी हो गया। क्वेश्चन नंबर 98 है कि इसमें तादाद की पहचान कीजिए, ठीक है, इसमें तादाद की पहचान करनी है 98 में, तो इसका क्या हो जाएगा, स्कूल, ये तो होगा नहीं, एक स्कूल दो स्कूल, तो इसमें तो एक सिंगुलर की बात हो जा रही है कि कोई एक स्कूल है। कलम भी एक कलम हो जा रहा है, घर भी एक घर, ठीक है, लेकिन 11 जो है वो तादाद के बारे में बात कर रहा है कि ये 11, 12, 13, ठीक है, ये तादाद की बात हो रही है, तो अंठानवे का ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर 99 देखिए, कुफ्र की जिद बताइए, कुफ्र का उल्टा बताना है, तो 99 का ऑप्शन नंबर सी ईमान होता है। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है 100, क्वेश्चन नंबर 100 कि रुबाई की जमा क्या होगी, तो रुबाई की जमा होती है रुबाइयात। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर।
तो ये था आप लोगों का Urdu Model Paper क्वेश्चन का सॉल्यूशन। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।